18 नवंबर 1999 सवीधान अपनाने से ठीक आठ दिन पहले सवीधान सभा के अंदर एक जपर्दस्त बहसुई डॉक्टर अंबेड कर और एच्वी कामंत के बीचू कि बाबा साथ द्वारा लिखे सवीधान का आर्टिकल एक इस देश को इंडिया देट इस भारत इन दो नामों क पहचान दे रहा था कामंत और गोविंदास का कहना था कि इस धर्ती का गोरपुन इतिहास और यहां के लोगों की पहचान गुलामिकाल इंडिया से नहीं बलकि सरवोत्तम सच्की खोजबुध मावीर किर्शन गुरुनानक किर्शन मोर्ती जैसे देवपूर्सों की उपस् मातमा गांधी का नाम लेकर बोला था गोविंद दासने की इस देश ने जिस आजादी के लिए खून बहाया उसमें लगने वाली जै भारत मा की थी विरोध हुआ जो कर सकते थे वोट डली और इंडिया जीत गया इतिहास 500 साल का हो गया किताबे मुगलों की कला से चमकने इतिहास है हमारा 500 का नई बलकी 5000 साल पुराना दुनिया की सबसे प्राचिन सब्यता और धर्ती पर सबसे पहला धर्म जिसे आप हिंदूईजम और हम सनातन धर्म कहते है निरगु निरका निरंजन ंसनाधी प्रमातमा प्रमातमा के अंस्वर्ग नानरत Wilson अन्य अम्रति और वाइब्रेसन है इस भ्रह्मान की परकर्ति पूजने और सूर्य अगनी का परतीक भगवा पहचान है हमारी घाना नहीं है किसी के पेट का गाए माजननी है कलपना नहीं है किसी की सिरी राम इतिहास है हमारा सिवकी नगरी वारान सी किर्शन की मतूरा राम की अयोध्या सेर हो देवपुर्सों का उस सविधान सवा में जानते तो सबते खुलकर बता नहीं सके कि इतना विरोध होने के बावजूद इंडिया नाम से इतना लगाओ क्यूं था कुछ दलीले दी गई है कहकर कि इंडिया सेकुलर की पहचान होगा अलब संख्यक सुरक्सित और बराबर महसूस करेंगे हिंदुस्तान भारत हिंद भारत वाइस जैसे नाम संपर्ताइक तकी छाप और अलब संख्यकों को हिंदु आइस जोने का बैप पैदा करेंगे आजाज तो जरूर हुए थे हम लेकिन एक ऐसे नाम के साथ जिसका इस देश के लोगों के साथ कोई सांस्क्रितिक मैतु नहीं था एक ऐसी भासा के साथ जो ये देश बोलना नहीं जानता था एक ऐसे लोक्तंत्र के साथ जो सवराज पढ़नाली को खतम कर कलेक्टर राज पर खड़ा था और एक ऐसे सविधान के साथ जो इस देश के समाज की आकांसाओ को परतिबिंदित नहीं करता था हम कौन है अगर ये देश ये बताने में आत्म गोरव रास्ट गोरव की अनुबूति नहीं करता तो जिस देश का सपना स्वामी विवेक आनंद के परवचन में था चिरी और बेंदू की वानी में था लोकमान्य तिलक के दर्सन में था बाबा साब अंबेड करकी सविधान रचनाओं में था और जिस देश का चित्र मातमा गांधी ने प्रस्तूत करा था वो देश आजादी के बाद भारत से इंडिया बन गया इतिहास 500 साल का हो ग लेगा यह देश फिर से अपनी संस्कृति अपनी पर्थिस्था इतिहास अपना मोलिक रूप लेगा हर कनकन तनमन इस हर्थिया में आत्म गोरव बढ़ने वाला इस देश का नाम भारत लेगा क्योंकि आप यह दा टोक शो बोलेगा दिस इस आलो कुमार फॉम टॉक्स ले सब्सक्राइब आज तक सुलगरा है